कि तैयारी सही चल लिए चले आज हम कि बीएसी थर्डियर के और्गेनिक केमेस्ट्री को लेकर एक टॉपिक यहां पर डिस्कस करेंगे जिस टॉपिक का नाम है पॉलिमर्स पॉलिमर्स का जो टॉपिक है वो बहुत आसान टॉपिक है बहुत इजी टॉपिक है क्योंकि हम क्लास 12 में भी पॉलिमर्स की एक यूनिट पढ़कर आये हैं और सब्सक्राइब। सब्सक्राइब, बेसी फर्स्टियर और सेकंडियर में भी इंडारेक्टली जब एल्कीन की बात हुई तब हमने फोलिमर्स को पढ़ा था polyethene हमने पढ़ा polypropene हमने पढ़ा polyvinyl chloride हमने पढ़ा जब PVC पढ़ा हमने जब 20 second year में phenol पढ़ा तो हमने वहाँ phenol की formerly hide के साथ reaction कराई तो हमने वहाँ backalite polymer पढ़ा means बात यह है कि जो polymer का topic है वो हम indirectly कहीं न कहीं पढ़ कराए हैं और हमने class 12 में पूरी unit polymer की पढ़ी थी यह हम सब जानते हैं बहुत आसान topic है polymer और दूसरी बात मैं आपको बता दूँ very good afternoon दूसरी बात मैं आपको बता दूँ आप सभी को क्या आप लोग ये कोशिस करना कि polymer में से एक भी question हमारा छुटे ना polymer का question very very good afternoon सबको परणाम जल्दी जल्दी से सब बच्चों को जोड़िए polymer में से कोई भी question नहीं छुटना चाहिए क्योंकि polymer का जो question आएगा ना तो कोई numerical आएगा theoretical question आएगा direct आपको पता होगा कि इसका answer क्या है और क्योंकि इस साल आपको युनिवर्स्टी ने कोरोना की वज़ा से छूट दी है hundred में से 75 questions आपको attempt करने है तो आप पहले वो questions करेंगे जिनमें आपको बिना सोचे आपको answer पता होगा ठीक है फिर उसके बाद आप दोबारा question number one से जो आपने question छोड़े है उन्हें आप start करेंगे जिसमें doubt होगा उसे पहले नहीं करेंगे जल्दी जल्दी से पहले वो questions करेंगे जिसमें doubt नहीं होगा और मुझे उमीद है क्या आपकी copy में सो में से 60 question ऐसे होगे जिनें आप बीना सोचे समझे आप direct उनका answer लगा दोगे ओके सिर्फ फिर 15 question की बात रही उनमें आपको थोड़ा सा सोचना पड़ेगा सही answer उनका मिलेगा वैसे तो मुझे उमीद है कि 100 में से 100 आपकी copy में से question आएंगे ठीक है इसलिए हम स्टार्ट करते हैं polymer को मैंने polymer से related जो multiple choice questions है वो group में भेरियत है जिसे नहीं मिले वो आप वहाँ पर देख ले या किसी बच्चे से मंगा लेना ठीक है चलिए polymer क्या होता है ये आपको पता है polymer हमने पढ़ा जब हमने polymer पढ़ा तो आपने देखा मैं आपके example देता हूँ polymer जब हमने पढ़ा तो हमने वहां पर क्या पढ़ा था हमने पढ़ा था एक वर्ड क्या एक पॉलिवर पढ़ा था जिसका नाम था पॉली इथीन पॉली इथीन जब आपने बनाया था तो हमने देखा था कि पॉली इथीन जो बनता है वो किस से बनता है इथीन से बनता है ठीक है ज्यान से देखेगा इधर हमारे पास जो टॉपिक का नाम है वो है पॉलीमर इस पॉलीमर को मैं सिंथेटिक पॉलीमर भी कह रहा हूं मतलब स सिंथेंटिक पॉलीमर भी जिसको यहां पर कह सकते हैं अकोर्डिंग टूसलेबर्स जब यहां पर पॉलीमर की बात होती है तो पॉलीमर का मतलब समझें क्या होता है पॉली मतलब बहुत सारे और मतलब है मं मिकरा मतलब कर दो समझ विच्षेद कर देंगे मौन मतलब एक यानिए सिंगल और यहां पर महर्द का मतलब है उनिट इसका मतलब क्या हुआ जब बहुत सारीसिंगल यूनिट आपस में जुड़ती हैं तब पॉलीमर बनता है क्या होता है जब बहुत सारी सिंगल यूनिट आपस में जुड़ती है तो क्या बनता है पॉलीमर बनता है एक्जामपल देखेगा हमने लिया एक सिंगल मॉलीकूल है छोटा मॉलीकूल है जिसका नाम है इथीन अब हम क्या करें यह इथीन को दूसरे इथीन के साथ जोड़ें तब क्या होगा बताइए क्या होगा मैंने यहां CS2 devil bond CS2 लिया एक CS2 devil bond CS2 यह लिया पताएए यहां से bond break किया एक electron इस पर एक electron इस पर एक electron इस पर पताएए इसका एक electron के साथ bond बना लेगा अब देखो यहाँ पर क्या हुआ यह दो इथीन मॉलेक्टूल सापस में जुड़ गए लेकिन यहाँ पर देखो अभी एक इलेक्टॉन बचा है यहाँ पर भी अभी एक इलेक्टॉन बचा है मतलब यह क्या कहना चाहता है इधर जो एक इलेक्टॉन बचा है कि यहां पर एक इलेक्टरों यहां पर एक इलेक्टरों बना लेगा यह बन गया है तीन मॉलिक्यूल सापस में जुड़ गए अगर आपने इधर जोड़ना चाहा चोथा मॉलिक्यूल इथाएलीन ने बताएए क्या होगा यहां से बॉंड बले की एक रेक्ट्रोन इदर एक रेक्ट्रोन इदर इसका एक रेक्ट्रोन बन जाएगा चार मॉलीक्यूल्स ओफ इतीन जुड़ गए बात समझ आ रही है लेकिन आपने देखा जब दो जुड़े तब भी दोनों साइट में एक-एक तब हुआ है इसका मतलब क्या रखिए हैं आप इक हजार बचेगा कि इसका मतलब क्या हुआ एधर से कि कोई इधायलीन मोलेकुule आए general जुड़ जाए I am active from here और यह कहता है इधर से को इथाइलीन molecule आए और मेरे साथ जुड़ जाए I am also active from here इसका मतलब क्या है कि इधर भी और इधर भी इसके साथ molecule जुड़ सकते हैं यह जुड़ सकते हैं के नहीं जुड़ सकते हैं अब यह क्या बना चलो बताए 1-2-3-4 molecule जुड़े इसे अब क्या बोलेंगे जूब क्युक्त color bunlar क्योंगी सिंगल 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 उनिट कितने जुड़ी एक दो टीन चार टेट्र रमर बोलेंगे तो विदा-5 जोड़ेंगे तो पेंट lifting ऑर वह समझंच नहीं तो इसको उसको क्या लिख सकते हैं डेखो यह सिंगल मॉलیک्यूल हम ने सद्रीन है इस को को हम कि ये सbelश्ण और यहां पर लगा देंगे मतलबर क्या हुआ क्वक्रों कर रहा है कि यहां पर चार इथाइलीन मोलइकूल अपस में जुड़े हुए हैं ये टेट्रामर बना फुरोगे शमझ में आती है बताईए जी पांच पॉड़ेंगे अब बहुत सारे जुड़ेंगे तो यहां क्या बहुत सारे जुड़ेंगे मतलब एंश कुल दोडेंगे इसका इस इलेक्ट्रों नियां इस इलेक्ट्रों की यहां कल दो अज़ने यह णिन क्या बने कहा है यह सिंग्ल युनिट निए कल ओके तो यहां पर ध्यान से देखेगा जब यह सिंगल यूनिट है और यह बहुत सारी यूनिट्स आपस में मिली हुई है तो बताए यह molecular weight किसका जादा होगा molecular weight इसका जादा होगा यानि इनका molecular weight कैसा होगा जादा होगा हाई molecular weight होगा और इसका molecular weight कैसा होगा कम होगा यानि low molecular weight होगा मतलब हम ये भी कह सकते हैं कि कम molecular weight वाले molecules सापस में जुड़ते हैं और high molecular weight वाले compounds बनाते हैं जिने हम polymer करते हैं और क्योंकि polymer से polymer बना है अब polymer बनना है तो polymer बना है तो इस reaction को इस method को हम क्या कह सकते है polymerization बहु लखी करण अभी क्रिया कह सकते है हिंदी में हम क्या कहते है बहु लखी करण बोलो और जो polymer बना है उसे हिंदी में क्या कहते है बहु लख कहते है मतलब बहु मिलती है लख सके है तो polymer का मतलब समझे आप कि जब मोनोमर बहुत सारे मोनोमर सापस में जुड़ते हैं तो अब क्या बनता है हाई मोली किलोवेट के कंपाउंड्स बनते हैं जिने हम पॉली मर्स करते हैं ओके के लिए रहे बात समझाती है अब बता से मोनोमर कोन है कोई रिकत है बोलो जी बास समझाती है कि अब दुसरी बात देखे ध्यान से यह बना पॉली इथीन यह पॉली इथीन जो पॉलीमर है समझना आप यह बात मैं इसको यहां लिख देता हूँ अब पॉली इथीन जो पॉलीमर है जो यह बना है हमारे पास यह पॉली इथीन पॉलीमर दो तराका होता है दो तराका हो सकता है पॉली इथीन पॉलीमर एक हो सकता है य लो डैंसिटी पॉली इधिन लीपीए का मत्रब है लो डैंसिटी पॉलीधीन और udh be ka मिनिंग है हाइभ देंसिटी ओलिधिन क्वाकस औरा देंसिटी पॉलीधीन नाम से ही पता चल रहा है क्या कि इसकी density क्या होगी कम होगी और इसकी density क्या होगी ज़्यादा होगी लेकिन दोनों ही क्या है polyethene ये भी polyethene है और ये भी polyethene है इसका मतलब क्या हुआ कि जब ये दोनों ही polyethene है तो दोनों का ही monomer कौन है बताइए दोनों का ही monomer कौन है दोनों का ही monomer इसका भी monomer क्या है? बोलो बास समझा जरी है करें monomer कोने इसका भी इसील ही monomer है केलियर रहे बाथ? फर्ख क्या है फिर? इस low density polyethine और high density polyethine में क्या फर्ख है? देखो दी क्या फर्ख है? एक तो जो ldpe है low density polyethine है यह ब्रांच्ड होता है ब्रांच्ड मतलब शाखीत होता है और जो high density polyethene है यह ब्रांच्ड ना होकर linear होता है यानि रेखिये होता है एक तो यह difference है दूसरा यह difference है यह जो ब्रांच्ड है यह इसके अंदर weak forces of attraction होता है यानि आकर्षन बल कम होते और यहां पर यहां पर यह होता है forces of attraction वो क्या होते हैं जादा होते हैं यह जो ब्रांच्ड वाले हैं यह हलके होते हैं और यह flexible होते हैं लेकिन HDPT वाले जो होते हैं, यारी कठोर होते हैं और यह हार्ड होते हैं मैं क्या सकता हूं, यह tuff होते हैं नहीं हार्ड होते हैं, तो जो इनके मेल्टींधंग पॉइंट्स हैं वह जादा होते हम इनका जो melting points है, वो ज़ादा होता है, इनका जो molecular weight है, वो भी ज़ादा होता है, इनके जो melting point है, इसके low density वाले के, वो कम होते हैं, इनका जो molecular weight है, वो भी क्या होता है, कम होता है, मतलब इनसे जो बनते हैं, वो hard items बनते हैं, क्या बनते हैं, hard items बनते हैं, hard items मतलब जैसे दूद के बॉटल से मिल्क बोटल से यह बनती है जैसे बकेट से पानी बढ़ने की बालती है वह बोलती है जैसे दस्ट भी न है वह इससे बनता आए बोलो इलियर और जो हमारे क्या है यह लो डैंसिटि पॉलिधीन है इनसे क्या बनते हैं soft bottles बनती है soft bottles बनती है जैसे plastic की bags बनते है plastic की जो थेली होती है जिस पर परतिबंद लेगा हुआ है समझे रहे हैं आपी बात यह soft बनते हैं इनसे LDPE से और किसे HDPE से HDPE से क्या बनते हैं hard items बनते हैं एक तो यह difference है ऐसे याद कर लेंगे LDPE कैसे होंगे light होंगे low melting point होगा अगर LDPE light मत्र भलके है low melting point है low molecular weight है बोलो यह HDPE है high melting point है high molecular weight है बात समझाती है एक बात भी रखेंगे याद के branched है और यह linear है कोई रिक्कत है यहाँ low force of attraction है यहाँ high force of attraction है low में low molecular weight low melting point low force of attraction high में high molecular weight high force of attraction high melting point किलियर है बात ओके कोई रिक्कत इस बात में बोलिए इन दोनों में बाइक कमेंट बॉक्स में कमेंट आप करते रहें LDPE और HDPE में एक बहुत important difference है जान से रिखेगा जान से समझना आप प्लीज LDPE जो होते हैं ये important है ये exam में question आता है जब LDPE बनेगा तो बनेगा किससे? इथीन से बनेगा जब HDPE बनेगा तो बनेगा किससे? इथीन से ही बनेगा लेकिन देखो एक फर्क है जो आपको भी लगा होगा जब मैंने बनाया तो आपको भी लगा होगा क्या? कि CS2 double bond CS2 को जब मैं दूसरे molecule of इथीन से मिला रहा हूँ तो क्या होगा? बताए ये CS2 double bond CS2 यहां भी CS2 double bond CS2 था मैंने bond तोड़ा एक electron यहां एक यहां एक यहां इसका इसका bond बन गया बात समझाती है? यहां पर एक electron atom के पास यहां भी दे क्या बना? फिरी radicals बना के नहीं बना? यानि यहां जो intermediate बनने है फिर radicals बन रहे हैं ओके दूसरा तरीका हम क्या कर सकते हैं? CS2 double bond CS2 पलस CS2 double bond CS2 है बताए दूसरा तरीका क्या कर सकते हैं CS2 double bond CS2 को CS2 double bond सी एश्टू का आपस में जोड़ना चाहते हैं आप क्या कर सकते दूसरी बात आपके मन में क्या सकते के पलस ये माइनस ये पलस ये माइनस ओके बताईए यहां पर क्या माइनस प्लस के वीच बॉर्ण बनीगा फॉर्स अट्रेक्शन बोलो जी बास समझ आ रही है या नहीं इस पताईए जाए यहां पर क्या बने आयोनज समझ का कहलाएगा और यह कौौन सा कहलाएगा अ deshalb मेकनिजम कहलाएगा बोलो मसमें आती तो आपको सिर्फ एक बात याज रखनी है कि जो LDPE है वो कौन से मेकेशन से बनेगा फिरी रैडिकल मेकेशन से बनेगा और जो HDPE है वो किसे बनेगा आयामिक मेकेशन से बनेगा यह कुष्षन आता है एक्जाम के अंदर बोलो जी समझ में आती है बात या नहीं बताईए जी बात समझ आती है कर नहीं आती है बोलो जी समझ में आती है बात जल्दी से कमेंट बॉक्स में बता दीजिये मुझे को याद रहेगी LDP E Fieridical से बनेगा HDPE किस से बनेगा आयनिक मेकानिजन से बनेगा या question lijy जब फिर इरेडीकल मेकानिजम होगा तो बताये जब फिरیک या या नहीं होता है आपने前 स्भूल्त आफने जैनिक मेकानिक पड़ा था और वो time-reactive intermediate बनता था लेकिन जब आपने anti-marconi को फ्रूल पड़ा वो free radical mechanism था और उसमें क्या बना उसमें क्या लेना पड़ा था आपको प्राक्साइड लेना पड़ा था समझ रहे हैं आप ये बात तो एकर आप से पूछे कि निम्न में से कौन सा free radical प्राक्साइड की प्रजेंस में बनता है बोलो या उक्सियन की प्रजेंस में बनता है कौन सा बनेगा LDP क्योंकि वो free radical mechanism से बनता है कि लिए बात समय में आती है कर नहीं आती है ठीक है दूसरी बात देखो ज्यासे अब ये पॉली इथीन की बात थी पॉली इथीन की बात थी दो टाइप्स के थे ठीक है ये बात हमें समझ में आ गई अब समझना एक बात अगर मैंने यहां ch3 ch double bond ch2 कितने लेंगे बहुत सारे न है बताइए अ辉म घ्रावी एक संन एक pequeño half इसपर यहां से भॉंट नेश्पर यहां से पॉर्ण तोड़ा एक रेक्ट्रोन इस पर एक इस पर एक्पर एक सिधी सीधी बात वह क्या लिख ओने का करेंगे तो यहां पर ब्रेक्ट दगा देंगे तो यह बन जाएगा पॉलीप्रोपीन बन जाएगा बोलर और नहीं आ तो बोलो जी चाहिअ मैं आती है यह जिसा रोज में पॉलीप्रोपीनबन जाएगा कोई बिहें दिकत है को बताये तो बोलो जी ठीक है जी तो यह पॉली प्रॉपीन बने गाए तो पॉली प्रॉपीन का मॉनोमर कौन होगा यह कॉश्चन पुछेगा प्रॉपीन होगा एक बात में और बताता है चलो ज्यांसे देखो जब हमने बॉली इद्धी लिखा शॉट में पीई कहते हैं यह दो तरह का यह जून यानिक मैंक से बनना है बार्ड पर तो हम बॉन तोड़े तीरडिकल से बनाना शुरू कर दें या हम सुरू कर दें कॉटे पलस माइनस चार्ल लगा लगा आयानिक मैंक से शुरू कर दें लेकिन प्रैक्टीकल इक कैसे होगा कि कब हम ऐनिक मेइस से बनाइए मतरब कब हम अचाते हैं और कब हम उच्छटी बनाना चाहते हैं तो हम ऐसे नहीं तोड़ जकते न कि बोड़ा इस पेक इलेक्ट्र इस पेक याद रखना इस बात को याद रखना इस बात को इंपोर्टेंट बात बता रहा हूं तो आपको HDPE बनाने के लिए मतलब आयनिक मेकैनिस्म करने के लिए आपको यहां एक कैटलिस्ट डालना पड़ेगा क्या डालना पड़ेगा एक कैटलिस्ट डालना पड़ेगा यानि इथीन की जो रियक्शन है पॉलिमराइजेशन है एक कैटलिस्ट की प्रजेंस में कराना पड़ेगा और वो बहुत इंपोर्टेंट कैटलिस्ट है हर साल एक्जाम में पूछा जाता है जिस कैटलिस्ट का न HDPE HDPE किसकी presence में बनता है किसकी Ziegler Neta Catalyst की बनेगा अगर वो कहे जब इथीन का Polymerization Ziegler Neta Catalyst की presence में कराया जाता है तो क्या बनेगा HDPE बनेगा यानि Ionic Mechanism कब होगा जब हम Ziegler Neta Catalyst का यूज करेंगे अगर हमने ना किया तो फिर क्या होगा LDP की बनेगा Free Radical Mechanism से reaction होगी बोलो जी बास समझ आ रही है नि अब एक question ये पूछा जा सकता है कि Ionic Mechanism किसकी presence में होता है Polymers का Ionic Mechanism किसकी presence में होता है Ziegler Neta Catalyst की presence में होता है दूसरा question ये वो ये पूछ सकता है कि जो ये Ziegler Neta Catalyst है ये होता क्या है TICL4 plus C2H5 का whole thrice L क्या formula है इसका TICL4 plus C2H5 का whole thrice L ये भी याद रखना है 100% question मनेगा वो पूछेगा which of the following is Ziegler Neta Catalyst याद रहेगा TICL4 plus C2H5 का whole thrice L ऐसे भी कह सकता है TICL4 plus ET3L कभी आप जुन्दों वहाँ ET क्या ET मत्रब इथाईल होता है पास समझ आ रही है अच्छा अगर उसने नाम पूछ लिया इसका तो नाम भी लिख दोगे आप क्या भाई बोलो क्या इसका नाम क्या TICL4 का इसका TICL4 का नाम क्या है Titanium Ti का नाम है चार है C-L तो Tetra Coloride है तो इसका नाम क्या हुआ Titanium Tetra Coloride हो गया अच्छा है इसका नाम बोलो क्या हुआ कितने इथाईल है तीन इथाईल है तो ट्राइथाईल हो गया और क्या है Metal कौन सी Aluminium है तो ट्राइथाईल Aluminium हो गया और क्या लगा हुआ यहां पलस तो इसका मतलब क्या हो गया मिक्चर हो गया बोलो और किसका मिक्चर हो गया समझें मिक्चर ओ टाइटेनियम टेट्रा क्लाइड एंड ट्राइथाइल अलुमिनियम क्या कहलाता है जिगलर नेटा केटलिस्ट बोलो जी बात समझ आ रही है या आई बात बोलो तैटराइब प्रेस्ट ऑट पर यह नहीं होता है तीसरे पॉलिमर की बात कर रहा हूं देखो जी ज्यांग से अगर हमने क्या लिया अगर हमने बेंजीन रिंग लिए इसके उपर CH double bond CH2 लगा दिया मतरब मैं कह सकता हूं C6 H5 CH double bond CH2 है यह है बोलो क्या नाम है इसका इसका नाम है फिनाई इथीन यह इसका जनल नाम स्टाइडीन इंपोर्टेंट है बोलो जी बास समझा रही है बताईए क्या करें जब बहुत सारे स्टाइडीन लेंगे तो बताईए क्या होगा बोलो जी यहां पर CH development CH2 है क्या करोगे यह bond इसका नाम क्या बन जाएगा इसका नाम बन जाएगा यह फिनाई इथीन था तो क्या नाम हो जाएगा पॉली फिनाई इथीन हो जाएगा तो पॉली स्टाइडीन का मौन है इस्टाइडीन है इस्टाइडीन का दूसरा नाम क्या फिनाई इथीन है बास समझ आती है कर नही कोई प्रावलम है जी यह जो पॉली स्टाइडीन है यह HDPE से ज़ादा प्रफोर होता है ज़ादा रीजिड होता है ट्रांस्पेरेंट होता है कैसा होता है ट्रांस्पेरेंट होता है और रासाइनी कुरूप से अकिरियस शीन होता है यानि केमिकल इनर्ट होता है इससे खिलोन हैं लैब्स के अंदर उनके रखने के कंटेनर्स बनाए जाते हैं जो टीवी की केबिनेट है बोड़ी है टीवी की बोड़ी है वो बनाए जाती है जो खाना रखने है도 इसमें चोइस पॉलिवर की बात करता हूँ त्पॉलिमर की बात करता हूँ तद्च ऴिक नाम कना है या क्लोरो initiat भी इसका नाम है बोलो कि अहां जय नाम क्या होगा विनाइल कलोइड बहुत सारे तो नाम बन जाएगाक पानी के पाइपस टंकी फिटिंग के पाइपस लेना भात समझा रही है या नहीं इसके यूज़ आपको बताने की जोड़ नहीं है पाइप सोगेरा में इसका यूज़ होता है ठीक है कोई दिखकर चले एक और पॉलिमर मैं आपको दिखाता हूं ध्यान से देखना है अगर मैंने डबल बॉंड लिया यहां पर एल लगा दू तो इसका नाम इधीन है ना और अगर मैंने क्या किया यहां पर दोनों अटा दी इसके और यहां भी दोनों अटा दी और दो फलोईन यहां दो फलोईन यहां लगा दिए बताओ कितने नटा चार क्या लगा दिए चार फलोईन लगा दिए किस पर तो बताईए क्या किया आपने चार फलोईन लगा दिए सेमें हैं नाम क्या होगा क्या पोली इथीन होगा ना पोली इथीन की डिवस्त scientist से बनता ये तो टेट्रा फलोरो इथीन से बना है तो इसका नाम क्या होगा बोलो पॉली टेट्रा फलोरो इथीन बोलो बात समझ आ रही है पॉली टेट्रा फलोरो इथीन इसका नाम होगा और शोट में हम इसको क्या बोलेंगे पी टी एफी बोलेंगे क्या बोलेंगे शोट यह नाम इसका सबसे ज़्यादा इंपोर्टेंट है कि बताएए टेफलोन का मोनमर कौन है तो आपको यह पता होना चाहिए कि पॉली टेटराफलोरोइथीन को ही टेफलोन कहते हैं बोलो बताओ पॉली हटा दो यहां से मोनमर रह जाएगा पॉली हटा के क्या वचा फलोरोइथीन को पॉलो जी बात समझ आती है कि लिए इसका यूस का होता है सबसे ज़्यादा जो नौन इस्टिक यूटेंसिल्स हैं बरतन है उन्हें बनाने में यूज किया जाता है is तोइसका सबसे ज़्यादा कार वहेरा में आर में लगती है वाहन में उसमें यूज हो का मोनोमर कौन है टी एफ़ी यानि टेट्राफलोईधीन क्यों भी टेफलोन का दूसरा नाम पोली टेट्राफलोईधीन भी होता है ओके चलिए मैं आपको और दिखाता हूं हमने यहां सीएश्टू डबलबॉंड सीएल लिया था विनाईल कलोईड इसका नाम था अगर मैंन एक इस पर तो वालेंज़ लगत तो नाम क्या होगा इस का नाम होगा बात याद रही रखना इसकी शुर्ट फोर्म मी बंती है और डी विनाईल कलॉड़ कि शोर्ट फॉर्म पी पीवीसी बंती है लेकिन याद रखना इसकी शोर्ट फॉर्म tears से नहीं होगी ये बात रखना फ्यक्त का मतलब सिर्फ और सिर्फ ओर से पॉलिविन आिल करौयड होगा बोल बास समälश में आ रहीए वह है नाइड़ें बताएं बदाएं बने चोल बने और ड़े हो नाइट्राइल की कि फुल ऐसकी शोट उपजार लिए कीं लिरुए आरं फ्रीयर है और लियieg को पॉलीकर नाइट्राइयल का यह सांथ इसका इंप्रेटिन नाम है और और ओर उल्लोन का नाम है fel बात समझ आती है या नहीं आती है बोलो ये बात समझ आती है या नहीं कि बोले भाई समझ में आती है बात या लिए जी आती है अब सुनों एक बार यह जितने भी मैंने यहां पर पॉलिमर्स पढ़े हैं आज इनमें आपने देखा हो एक observation आपने किया होगा इनमें आपने एक observation किया होगा क्या कि हमने इनमें सारे ऐसे कंपाउंड लिया या या क्या लिया एक बार रिवाइस कर लेते हैं अब सुनों एक बात बात समझा रही है करें ठीक है इसकी शोट भी आप ले सकते हैं अब सुनों एक बात इन सब में इन सब में जब आपने देखा तो हमने एक काम किया क्या बताइए कि अब सकते हैं यहां यहां लिए बहुत सारे लिए यह अब स्विक्ति आप लोगें यह नहीं अब नहीं परोपीन लिए तो सिर्फ हमने विनायल कलवाइड लिया बोलो यानी चेसे पोलो एक जैसे मोनोमर लिए यह जैसे मोनोमर homopolymers समझे homopolymers क्यों बोलते हैं homo मतलब same जो same monomers से बनते हो एक जैसे monomers से बनते हो इसलिए उने बोलते हैं homopolymers कोई डिक्काद है इस बात में लेकिन अगर ऐसा हुआ देखो अब आपको clear हो जाएगी बात क्योंकि आप पढ़े कर आएं और अगर मैं ने फिनल ले लियक्शन मैं ने फॉरमल्डी हाइड के साल कर दी तो अक्किनूल लिया फॉर्म BL plac लिया नोवलेक नोवलेक के बाद नोवलेक लीनियर पॉलीمर था ठीक है उसके बाद फिर हमने पॉलिमराइजेशन कराया तो बेकलाइट बना और बेकलाइट बरांज पॉलिमर था बरांज मतलब 3D पॉलिमर था बोलो बात समझे आ रही है या नहीं तो बताईए मुझे जो बेकलाइट पॉलिमर बना वो क्या उलि फिनोल से बना ना क्या बेकलाइट उलि फॉर्मल लिहाइट से बना ना इसमें तो दो तरह के मॉनोमर्स है बताईए बेकलाइट के मॉनोमर्स कौन है बोलो बेकलाइट के मॉनोमर्स कौन है बोलो फॉर्मल लिहाइट एंड फिनोल है बोलो यह बात समझ आती है कि नहीं है बैकलाइट के मॉनोमर्स एक ही जैसे नहीं है बताईए बात समझ आ रही है नहीं इसलिए यह होमोपॉलीमर है क्या बताईए क्या यह होमोपॉलीमर है बताईए क्या होमोपॉलीमर है बोलो जी बता दो क्या बैकलाइट होमोपॉलीमर ह बोलो बैकलाइट हो पॉलीमर नहीं है तो फिर कैसा है फिनोल को क्या चाहिए अगर बैकलाइट बनाना है बोलो किसी की सहयता चाहिए किसकी फॉर्मल डिहाइड की बास समझा रही है ऐसे पॉलीमर को हो मो पॉलीमर नहीं कहते हैं क्या कहते हैं को पॉलीमर करते हैं बोलो बा कोलीवर सब्सक्राइब आप है जैसे शान irrit Kelly ऐसे नैलॉन नाइलोन नाइव नैलोन टूस है यह सब किसके को पॉलिमर्स के एक्जाम्पल से एक बात और सुनो ज्यांसे लिए कि जब हमने क्ला और ह Ну दूसरा कि इसके साथ जोडा वैलनेश फ्री हो गई एक और होगई दो इसा किया ना उसने बताइए यहां पर क्या कुछ निकला बहर कुछ बहर नहीं निकला सिर्फ क्या हुआ CS2 का pi and tota और दूसरा मॉली की उलाकर जुड़ गया बोले यहां addition हुआ addition हुआ elimination हुआ condensation हुआ क्या हुआ बोले addition हुआ यहां क्या हुआ addition हुआ बो बास समझा रही है, तो जो polymer बना है, यहाँ पर polyethene, जो polymer बना है, बोलो उस polymer को क्या कहूँ, Edition polymer या Condensation polymer, कैसा Polymer है, Edition polymer है, तो मैंने आपको, polyethene, polypropene, polystyrene, polyvinyl, pvc, PPTFE, और long, यह सब जो पढ़ाएं हैं, यह किसके examples हैं, इडीशन फॉलिमर के एक्जाम्पल कोई द्रिक्कर है इसे बात में यह तो एडिशन फॉलीबर्स सट देंअ को हिंदी में संघंडन के अब देखो सुनो बात मासम का मतलब क्या होगा कंडेंसेशन पॉलिमराइजेशन होने के लिए जो मोनमर है क्या है मोनमर जो याद रखना है जो मोनमर है वो बाइफंक्शनल होना चाहिए कैसा होना चाहिए बाइफंक्शनल होना चाहिए मतलब उसके पास उसके पास क्या होना चाहिए दो फंक्शनल गृप्स तो होने ही च जब श्यारी है condensation Polly Merization होने के लिए condensation Polly Ver बनने के लिए जो monomers है उनमें प्रतेक के पास दो functional groups होने चाहिए बोलो जी याद रहेगी या नहीं बोलो जी याद रहेगी या नहीं हमने एक पॉलीमर दूसा नाम पर कैसे बनाते यह को इस पॉलीमर को रहाते हैं तो देखो और यांग से देखो हमें क्या लेना पड़ेगा एक पॉलीमर तो एक मॉनोमर तो लेना पड़ेगा टेराफ्थेलिक एसिड और दूसरा दूसरा लेना पड़ेगा यहां पर क्या गराएंगे क्या बनेगा बताईए अब पूछे मतलब नहीं आपको आपको एक्जाम में बताने के मॉनोमर कौन है बोलो कौन है यह हमारा अंसर हो जाएगा अब अपने सुना जी यह बेंजीन है अब में दो सी डवलेश लगा दूसकी एड़ेसेंट पोजिशन पर तो इसका नाम थैलिक क्या होत्ता है नहीं बोलहाव जानते हो आपके नहीं भाए जांते हो आपके नहीं के नहीं बोलगी वंदराब बाटिए आपको आसरहा नहीं पता चलांए और लगनिका इन रिए बहाई क इतने के दणा बाद कि थैलिक पूजिशन पर दोनों दूसरे सब्सक्राइब को दिए ठीलीग यहां है यहां है यह द्याइब के दो लिए चलो लिया यहां के यहां यहां अब बताई हमें क्या करना इथाइलीन गलाइकोल लेना है बताई इसके पास दो फंक्शनल ग्रूप है या नहीं है बूले हिसके पास दो फंक्शनल ग्रूप हाइए बताईन और हैं ग्री सब्सक्राइब यहां पर कहा है बंदाईयो क्या होगा बताईए और बोलो जी जब यहां से एक निकलेगा बताइए इस प्लस माइन से की बनेगा बोलो निकलेगा कि निकलेगा इसका माइनस निकलेगा के नहीं बना दू बता इसका नाम डेकरोन हो जाएगा जल्दी बता समझ में आगी बात यह नहीं कपड़े बनते क्या बतेस के कपड़े बोलो जी समझ में आघी बात अब सुनो बात सब्सक्राइब के साथ हमने थैली कैसिड लिया क्या जो जो पॉलीमर बनेगा टैरेफ तल कहेंगे क्या गेंगे क्या बोलेंगे क्या डिक्कत इस भात में हैं जल्दी बता दोoda दो यह जल्दी से जल्दी से समझ में आ रही है कि यह उसके एक्जामपल है एक बात और सुनो बहुत इंप्पोर्टेंट एक्जामपल है नाइलोन इसका नाम क्यों है इसका नाम क्यों है इसका ऑप से मूनमर मत्यान से ढखो पहला इसका क्षोन पर दिचने के अंदर एक्टिव मिथायलीन और एक इसका हैं ओर इसका ईग्जामिक हाईलींड डाइमीन बात समझा लिए है फोली मराइजेशन होगा और क्या बनेगा नाईलोन 6-6 अब सुनो इसका नाम एडीपिक एसिड है अभी है एडीपिक एसिड क्या होता है जिस च्क यह होता है सी एस्टू सीएश्टू अच्छे च्छे कारबन है बताईए यहां हैं यहां हैं यहां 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 कितने कारबन हैं बोलो जी समझे के बात कि नाइलुन six six को मोनोमर जो है उसमें पहले मोनोमर में चर्बांबन है और दूसरे मोनोमर अदिपीक एसलिए उसलिए क्या बोला नाइलोन शिक्सिक समझे आप इबाद 66 का मतलब क्या है बताओ जिल्दी देख्शन को मैं करा देता हूं जलिए रेक्शन बहुत आसान है हमने क्या लिया हम नहीं यहां सी डवल ओएच लिया कितने चार्ड ले लिया यहां सी डवल ओएच लिया यह क्या होगा लडीपीक एक इसड बो बोलो एच्टो निकलेगा के नहीं यहां पर बन जाएगा इसी तरह बहुत सारे जुड़ जाएंगे बता यह क्या बनिया बहुत यह क्या बन जाएगा हमारा नाइलोन शिक्स एंड लगाकर बताएगे आपको बात मोनमर आप पूछेगा बताओ नाइलोन शिक्स इसका नाम क्यों यहीं पता चल गया करें चल गया बोले जल्दी बता दो मुझको बोले जी जल्दी बता दीजिए जी कि बोलो भाई समझ में आगी बात या नहीं आगई अब सुनो एक बात और यहीं याद रखनी है इसको देखो जी इसके अंदर यह पता है लेकिन हमने यहां सिबेसी कैसिड ले लिया सिबेसीड क्या आपता यह सुझाओ सेड़ यह यह सिद्टों का सूचने कारवन है आट और इग्णौरीक दस दस कारवन है बताइए समझाई बात दो फंक्षणल गरूप इसमें है और दो ही फंक्षण भी भाइफ फॉंक्ष्णल रखंडेंसेशन पॉलीमर बनाएंगे बताइए जो नाइलोन बनेगा वह क्या नाइलोन बनेगा नाइलोन 610 बनेगा बोलो बास समझ आ रही है या नहीं नाइलोन 610 क्यों बोला इसको क्योंकि इसकी एक मोनमर में 6 कारबन हैं बताओ जी जल्दी से बता दो मुझको को बोलो जी बास तेक नाइलोन होगता है अब देखो नायलोन 6 क्यों है इसका नाम बता, nylon6 अगर है, तो इसमें 2 monomer है, कि 1 monomer है, पोलो, उसके अंदर कितने कारवण इच्छे, बात समझा रही है, उसका नाम है, इसका जो monomer है, बहुत important है, क्या नाम है? और इस च्रॉक्टमके अंदर 6 कारवण है, ठीक है, उसकी structure आपकी कोपी में बनी हुई है समझे आप ये बात बोलो समझ गए या नहीं बता दो जी जल्दी ठीक है अब सुने और बात सुनिए ध्यान से देखेगा इधर इधर जी ध्यान से समझना आप ये बात इधर अभी हमने जब कंडेंसेशन पॉलिमर्स पड़े तो हमने गिलिप्टल ल यह लिए ठेरेफैलीक ऐंशिट ऊसे करााई के नहीं करना इधर बताओ और अगर कोई घ्रीक एसेडर को आपस में गरता है और H2O निकलता है तो बताओ क्या बनता है RC double bond OOR- plus H2O बताओ ये बास समझ आ रही है आपको या नहीं ये कारबोक्जलीक ऐसेड और ये अलकोहल और H2O निकला कंडेंसेशन हुआ बताओ ये जो बना वो क्या है एस्टर है या नहीं है RC double bond OOR- hashter है का नहीं है बोले बास समझ आ रही है को ये ऐस्टर है का नहीं है बोले ये ऐस्टर है का नहीं है इसका मतलब क्या होगा कि यहां पर जब ये bond टुटेगा ये OHH निकलेगा ये जो बनेगा ये ऐस्टर होगा और polymur के अंदर ये इस्टर यह एस्टर बहुत सारे बनेंगे इसलिए मैं इस गिलिप्टाल को इस ताह के कंडेंसेशन पॉलीमर को क्या बोल दूँ पॉली एस्टर्स बोल दूँ या नहीं बोल दूँ जल्दी बता दो बोलो जल्दी से पॉली एस्टर्स बोल दूँ के नहीं बोल दूँ बता दीजे जब हमने अभी Nylon 66 बनाया तो Nylon 6 की 6 के अंदर आप ने देखा यह CH2 का Hall hvor 4 C ц टू का Hall C donオ H बोलो यहां भी CS2 का Hall MT QORS था और यहां पर क्या था यहां पर क्या था NH2 बोलो यहां पर क्या था CH2 का Hall 6 और यहां भी क्या था NH2 बोलो था जब यहां से H यहां से OH निकला बोलो H2O निकला बताई जब यहां से H2O निकला बताई यह बॉंड बना के नहीं बना और जब यह बॉंड बना तो आपने अमिनाइसिट्स के अंदर प्रोटीन्स के अंदर देखा बोलो जब आपने अमिनाइसिट्स और प्रोटीन्स के तो बताइए ऐसे polymer को polyamide कह दूँगा के नहीं कह दूँगा तो condensation polymers का मतलब दो तरह के हुए polyester and polyamides तो आप से पूछे polyamide का example कौन nylon 6-6 nylon 6-10 आप से पूछे polyesters का example कौन गिलिपटाल बोलो बात समझ आ रही है के नहीं बोले कोई दिक्कत इस बात में जल्दी बता दो कोई दिक्कत इस बात में जाले नहीं है अब सुनों अगर आपने एन फिनॉल लिए और उसके साथ फॉर्मर्ली हाइड के रियक्षाथ रियक्षन कराई तो बैकलाइट बनेगा पहले नोवल एक पॉलीमर बनेगा और बैकलाइट इस से पॉचहें पॉलीमर कोन तो बैकलाइट बोला आपसे पूछे मौनो और कौन फिनॉल एन फॉर्मल्ली हाइड बैकलाइट कैसा को पॉलीमर बात समझा रही है, अच्छा एक बात और बता दो ध्यान से बखे गा यह जब हमने बैकलाइट बनाया यह जब हमने लिए के नहीं लिए नहीं है लूँ का कि ल ben लीए लिए जल्दी ली इसलिए मैं इसको कह रहा हूं Phenol formaldehyde resin बास सम्झ आ रही है कि ने क्या बोलwen Phenol formaldehyde resin क्या है Phenol formaldehyde resin लेकिन अगर मैंने किसी में अगर मैंने किसी पॉलिमर को बनाने के लिए Chirya and formaldehyde लिया क्या मैं उसको Phenol formaldehyde resin बोल दूँँगा नहीं उससे जो polymar बनेगा उसको में क्या बोलूँगा यूरिया फॉर मंल्डी हाईड रेजिन बोलूँगा बोलो जिस समझे में आती है बात गिलियर अच्छा आप देखो जो इसका नेचर कैसा है सुनो अगर हमनें इसको हीट कर दिया अगर हमने इस बैकलाइट पॉलिमर को हीट किया अगर हमने इस बेकलाइट पॉलिमर को हीट किया तो देखो यह हीट करके यह हीट करने पर कैसा हो जाएगा हाड हो जाएगा हाड तो हो जाएगा लेकिन कूल करने पर वापस कूल करने पर सॉफ्ट नहीं होगा कैसा नेचर है बेकलाइट का हीट करेंगे हाड हो जाएगा हाड हो जाएगा बट कूल करने पर ठंडा करने पर वापस सॉफ्ट नहीं होगा बोलो क्या करने पर हाड हुआ क्या करने पर हाड हुआ हीट करने पर हीट को बोले थर्मो थर्मल मींज हीट टेंपरेचर बोलो हीट करने पर हाड हो गया सेट हो गया अपनी जगा सेट हो गया थर्मो सेटिंग पॉलिमर है कैसा पॉलिमर है थर्मो सेटिंग पॉलिमर है बात समझा रही है तो बेकलाइट कैसा है थर्मो सेटिंग पॉलिमर है लेकिन अगर आपने नाइलोन सिक्स लिया आपने नाइलोन सिक्स लिया तो सुनो जब हम इसे heat करेंगे तो यह soft हो जाएगा soft हो जाएगा और जब हम इसको cool करेंगे तो यह hard हो जाएगा बात सब्सक्राइब यह heat करने पर soft हुआ और फिर cool करने पर hard हुआ बोलो ऐसा nature किसका होता है ऐसा nature plastic का होता है बोलो आप जानते हैं पॉलीमर को thermoplastic polymer कहेंगे ओके के लिए रहा है तो यह thermoplastic है और यह thermosetting है तो आपको यह याद रखना होगा thermosetting polymer का example कोन है यह याद रखना होगा thermoplastic polymer का example कोन है कुछ हमारे यहाँ natural polymers है जैसे मैं आप से पूछे protein हाँ बना ना पढ़ेगा का नहीं natural polymer है लेग आप से पूछे protein का monomer कौन amino acids है ओके हमने पढ़ा क्या starch बोले starch का monomer कौन कारवाड़ेट्स पढ़ा glucose है बोले हमने cellulose पढ़ा बोलो cellulose का polymer कौन है बोलो glucose है बास समझ आ रहे ही कैं यह हमारे कैसे है natural polymer है इसी तरह से एक है natural lover है हमारे पास वह आप से पूछेगा natural lover का नाम क्या है natural lover का नाम है polyisoprene जब उसका नाम polyisoprene है तो उसका monomer कोन है isoprene बोले बास समझाती है कि लिए रहे हैं सिंथेटिक polymers synthetic polymers से जिनम बनाते हैं जैसे इधीन polythene polypropene polystyling यह synthetic polymer कुछ नेचर में पाए जाते हैं जैसे इस्टार्च यह प्रोटेर क्या है डिन्य आरन ने हैं poly nucleotides है ठीक है उनके monomers अगर poly nucleotide का monomer पुछे तो क्या होगा निकलोटाइड बास समझ आ रही है या नहीं आ रही है एक आपको rubber पढ़नी है रबर तीन तरह की होगी natural lover monomer कोन है आइसोप्रीन नाम क्या है उस नेचर लबर का polyisoprine एक होती है synthetic कौन सी होती है synthetic rubber synthetic rubber का monomer कोन है नियोप्रीन और नियोप्रीन का दूसरा नाम क्या होता है सुरी synthetic rubber का कौन है chloroprine natural lover का monomer isoprine synthetic rubber का monomer कोन है chloroprine जो नेचर लबर दो परकार की होती है एक उसकी सिस फॉरम है जिसे हम नेचर लबर कहते हैं और एक इसकी बाकी बात आप पड़ लेंगे जो मैंने आपको नोट्स बेजें है ठीक है आई होब कि आपको Polymers के बारे माइडिया होगा अब आप Polymers के जो मैंने नोट्स बेजें हैं उसे दो बार read करेंगे और ये वाले अपनी formish notes भी आप बना सकते हैं याद कर सकते हैं कोण addition polymer है कोण condensation polymer है कोण सा है कोण सा है thermosetting है कोण thermoplastic है कोण homo polymer है कोण copolymer है कोण polyester है कोण polyamide है और हर polymer का monomer और हर monomer का polymer ये हमें पता होना चाहिए और तीनों परकार की rubber बोल नैचुरल अबर, सिंथेटिक रबर एंड वलकेनाइज रबर ये हमें पता होनी चाहिए एक बायो डीगरेडेबल पोलीमर होता है बायो डीगरेडेशन का मतलब है जेवी कपगटन जिसका जेवी कपगटन हो जाए सुक्षन जिवान वो बायो डीगरेडेबल पोलीमर है उसका एक्जामपल है बेस्ट नाइलोन 2, नाइलोन 6 क्या है नाइलोन 2, नाइलोन 6 के लिए ये बाते आपको याद रखनी है I hope कि पोलीमर का आपको हर कोस्टन के लिए होगा, कोस्टन एक भी नहीं